इस चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत welcome है दोस्तों। ये वीडियो इस चैनल पे सबसे इंपॉर्टेंट वीडियो होगी इस साल की। आप आगे जानेंगे ऐसा क्यों। दोस्तों, अगर आप एक करंट अकाउंट खोल रहे हो या आप एक सेविंग अकाउंट खोल रहे हो, आपके केवाईसी डॉक्यूमेंट देकर आप दोनों भी काम कर सकते हो। मगर जब आप एक लोन या क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई करते हो, आपके लिए income tax के डॉक्यूमेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो फाइनेंशियल ईयर एंड होने वाला है और हर कोई अपने income tax को के रिटर्न्स को फाइल करने वाला है। एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है लोगों के दिमाग में, क्या income tax मुझे फाइल करना चाहिए, रिटर्न्स income tax के फाइल करना चाहिए यानी ITR फाइल करना चाहिए। जो दूसरा है डाउट, लोग कहते हैं कि अगर मैं ITR फाइल कर रहा हूँ तो क्या मुझे टैक्स भरना ज़रूरी है। ये दो सबसे बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऑन Confusion लोगों के मन में होते हैं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि income tax return जब आप फाइल करते हो उसके फ़ायदे और नुकसान दोनों भी आपको मैं बताने वाला हूँ इस वीडियो में। और एंड में कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स जो आप अगर आपने मिस कर दी तो ये वीडियो अधूरा रहेगा आपके लिए। चैनल पे आप अगर नए हो और आपको एक परसेंट का भी वैल्यू मिलता है इस चैनल पे तो सब्सक्राइब करना मत भूलना, इससे हमको हंड्रेड परसेंट मोटिवेशन मिलती है। आइए इस वीडियो की शुरुआत कर देते हैं। तो दोस्तों ITR का मतलब क्या है? इसका मतलब है income tax return. ये जुड़ता है आपके PAN Card से, which is your permanent account number, जो गवर्नमेंट के पास मौजूद है। आप सभी को ये बात पता है। अब income tax return कौन फाइल करता है दोस्तों? जो भी शख्स इस देश में इनकम यानी पैसा कमा रहा है, उसको पैसा मिल रहा है, ही is earning money, वो लायबल है income tax return file करने के लिए। मेरी हर वीडियो में जहाँ मैं क्रेडिट कार्ड का रिव्यू करता हूँ, मैं आपको हमेशा बताता हूँ कि ये कार्ड को अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो आपकी इनकम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया छः लाख, आठ लाख, दस लाख की होनी चाहिए। अब बैंक को कैसे पता चलेगा कि आपकी इनकम क्राइटेरिया छः लाख, आठ लाख, दस लाख, आप उतना पैसा कमा रहे हो? जब आप ITR फाइल करते हो आपको गवर्नमेंट की तरफ से एक प्रॉपर एक्नॉलेजमेंट मिलता है कि हाँ ये बंदे की ये सालाना इनकम इतनी है। जब आप बैंक को दे देते हो that becomes a valid proof that you are earning so much of money. चाहे आप एक सैलरीड पर्सन हो या आप एक self employed पर्सन हो, दोनों को भी income tax return file करनी ही करनी है। दोस्तों चाहे आप एक क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई करो या एक लोन के लिए या सेविंग्स या करंट अकाउंट के लिए, PAN card is a must. PAN card government के पास होता है, आपका सारे डिटेल उस PAN Card पे लिंक्ड होते हैं। जो भी ट्रांजैक्शन आप करते हो, जो भी अकाउंट आप खोलते हो, उससे गवर्नमेंट को सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। और वैसे आपको बता दूँ, जो फाइनेंशियल ईयर है उसका जो डेट होता है it is from first April to thirty first March. इस तरह से आपका फाइनेंशियल ईयर कैलकुलेट किया जाता है, not from January to December. अब सिंपल चीज़ ये है कि जब आप अपना ITR फाइल कर रहे हो, आप गवर्नमेंट से ये कह रहे हो कि पूरे साल में मैंने इतनी इनकम कमाई है और ये ज़रिए और ये रिसोर्सेज से मैंने ये पैसा सारा कमाया है।
क्योंकि वैसे भी गवर्नमेंट के आपका PAN Card है, वो उन्हें पता चलने ही वाला है कि आपने पैसा कहाँ से कमाया। जब आपके अकाउंट में पैसा आता है उनको ये ट्रांजैक्शन मिल जाता है। But you are doing your part, और ये एक चैनल है जिससे गवर्नमेंट को सारे जो है नागरिक है देश के, उनका जो इनकम कहाँ से और कैसे आ रहा है, इसकी पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। दोस्तों, हर साल जब बजट आता है तो income tax के कुछ स्लैब आपको मिलते हैं, कभी उसमें कुछ चेंजेस होते हैं, कभी नहीं होते। इस साल का जो income tax का जो स्लैब है कुछ इस तरह से है। मैं इन डेप्थ इन डिटेल में नहीं जाऊंगा इस पर्टिकुलर इसमें, सिर्फ आपको बताने के लिए कि ये कैसा वर्क होता है, क्योंकि आगे ये इन्फॉर्मेशन हमको इस वीडियो में काम आने वाली है। तो दोस्तों, आप यहाँ जब देखोगे अप टू 2.5 लैक्स आपको कोई भी income tax इस पर नहीं भरना है। 2.5 लाख से 5 लाख तक you are liable to pay 5% of tax. 5 lakh से 7.5 लाख 10% का टैक्स, 7.5 से लेके 10 लाख के स्लैब में 15% का टैक्स, और 10 लाख टू 15 लाख क्या अगर आपका इनकम है तो 20% and so on and so forth. तो बेसिकली मैं इन डेप्थ इसमें नहीं जाऊंगा, आगे एक वीडियो इस पर इन डेप्थ बनेगी। अगर आपने कमेंट करके मुझे कहा कि बता हमें इसके बारे में, तो हम ज़रूर बना देंगे ये वीडियो। अब दोस्तों मान के चलो एक पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर में आपने 2.5 लाख से कम कमाया, फिर भी आपको ITR file करना है NIL रिटर्न करें, यानी filing of nil return of your ITR। आप गवर्नमेंट को बोल रहे हो कि भाई मेरी जो इनकम है 2.5 लाख से कम है, तो ऑब्वियसली मैं टैक्स के लिए लायबल नहीं हूँ, मगर मैंने ये ये सोर्सेज से पैसा कमाया है और ये इन्फॉर्मेशन मैं आपको क्लियरली दे रहा हूँ। अब बहुत से लोग रॉन्ग लोगों से इंस्पायर्ड हो जाते हैं, अरे मेरे चाचा ने नहीं भरा, मेरे मामा ने नहीं भरा, वो बंदा इतना पैसा कमा रहा है वो नहीं भर रहा है तो मैं क्यों नहीं भरूँ। ये actually sorry this is a wrong practice, ये आपको नहीं करना है। हमें दुनिया से लेना देना नहीं है। आपने अगर कोई भी आपकी इनकम अगर 2.5 लाख से ऊपर नहीं गई, you are not liable to pay tax, no problem. आप NIL रिटर्न फाइल करके गवर्नमेंट को एटलीस्ट बता तो दो कि आपने ये जो है आप you are not liable to pay tax, तो आपको कोई टेंशन ही नहीं रहेगा। तो please don't follow wrong people, क्योंकि आप चुंगल में या आप तकलीफ में आ जाओगे। दोस्तों अभी आपको बताऊंगा कि income tax जब आप फाइल नहीं करते हो तो उसके नुकसान क्या हो सकते हैं, प्लीज़ ध्यान से इसको समझना। अब मान लो मैं एक सर्विस प्रोवाइडर हूँ, मैं एक फोटोग्राफर हूँ, मैंने अपने क्लाइंट को 1 लाख रुपए का बिल दिया, मैंने उनके लिए फोटोग्राफी की, तो उन्होंने क्या किया, 1 लाख पे मेरे 10% उन्होंने TDS काटा। TDS एक थोड़ा अलग टॉपिक है, इस पर एक अलग वीडियो बनाएंगे, that is called tax deducted at source. मतलब उन्होंने 10,000 मेरा काट दिया और ये जमा हो गया सीधा जाके income tax डिपार्टमेंट के खाते में, और मेरे परमानेंट अकाउंट नंबर पे ये यहाँ पे रिफ्लेक्ट करेगा जब मैं ऑनलाइन चेक करूँगा। तो मतलब क्या हो गया, मुझे सिर्फ 90,000 की पेमेंट मिली। अब उस साल में मैंने 2.5 लाख के ऊपर पैसा नहीं कमाया, मतलब I am not liable to pay any tax, correct, क्योंकि 2.5 लाख के नीचे आपको टैक्स भरना ही नहीं है। तो मैं क्या करूँगा, जब मैं income tax return file करूँगा, मैं अपने सीए से बोलूँगा, उसको वैसे भी वेबसाइट पे डिटेल मिल जाएगी कि एक क्लाइंट ने मेरा 10,000 काटा, वो सीधे सीधे रिफंड के लिए अप्लाई करेगा और वो 10,000 रुपये सीधे सीधे रिफंड होके मेरे सेविंग अकाउंट में जो मैंने income tax में वहाँ पे मेंशन किया है उसमें वो आ जाएगा। तो ये हुआ ना फ़ायदा, आपका 10,000 कटा, मगर जब आपने रिटर्न फाइल किए तो आपको वो 10,000 आपके अकाउंट में वापस दिया गया, because you are not liable to pay any tax. तो ये एक फ़ायदा आपका जो है हो जाता है। अगर आपने रिटर्न फाइल नहीं किए तो आपके 10,000 आपको भूल जाने होंगे।
अब दोस्तों दूसरे नुकसान के बारे में बात करते हैं। मान लो आपने एक पर्टिकुलर ईयर में आपने फाइव लैक्स का इनकम आपने कमाया, ढाई लाख के ऊपर तो you are you are bound to pay tax, ढाई लाख तक आपको कोई टैक्स नहीं भरना। मगर आपने पाँच लाख कमाए तो आपकी जो कैटेगरी चेंज हो गई, you have to pay around five percent, जैसे मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया। अब आप कहोगे कि मैं ITR फाइल नहीं करूंगा तो गवर्नमेंट को क्या पता चलेगा? जी नहीं, गवर्नमेंट को हर एक चीज़ पता चलती है, because everything is now digitize, everything is digital. Government को आपकी हर एक मूव, हर एक ट्रांजेक्शन का पता चल जाता है। अगर आप बोलोगे यार उसने नहीं भरा, इसने नहीं भरा, मैं क्यों भरूँ, जी नहीं, आप अगर ऐसा करते हो और गवर्नमेंट को ये पता चल ही जाएगा, आज नहीं तो कल आपको एक नोटिस आएगा, उस पर आपको government heavy penalty, heavy charges, उस पर इंटरेस्ट, बहुत कुछ चीज़ लग के आपको जो है गवर्नमेंट को पैसा देना पड़ेगा। तो उससे पहले ये है कि आप प्लीज़ अपने इनकम को डिक्लेयर करो और वो फाइव परसेंट का टैक्स है वो भरो और आप चैन की नींद सो जाओ, क्योंकि you can not cheat the government. तो ये नुकसान है अगर आपने अपना income tax return file नहीं किया। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, एक बार आपने ITR रिटर्न फाइल करना शुरू कर दिया तो ये लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है। ऐसा नहीं कि एक साल में किया, अगले साल नहीं किया, फिर अगले साल किया, फिर नहीं किया, नहीं, एक बार आपने शुरुआत कर दी तो आपको ये करता रहना पड़ेगा फॉर लाइफ। तो दोस्तों अपना ITR फाइल करने पे आपको काफ़ी सारे बेनिफिट भी तो मिलते हैं। अब बेनिफिट कुछ इस तरह से है दोस्तों कि जब आप ITR फाइल करते हो आपको अपना TDS क्लेम करने का मौका मिलता है, जो आपको रिफंड मिल जाता है, जैसा मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया। प्लस गवर्नमेंट को आपने क्लियरली बता दिया कि आपका टैक्स इतना है, आप जब टैक्स भर देते हो आपको कोई भी नोटिस नहीं आता है, आप चैन की नींद सो सकते हो। तीसरा, you are contributing toward your country growth and economic development, क्योंकि आप टैक्स भरे हो तो you are a good citizen of the country. और भी इंपॉर्टेंट बात यह कि जब आप एक लोन या क्रेडिट कार्ड अप्लाई करोगे आपको बैंक अपना ITR मांगेंगी। पिछले तीन साल का, कोई तीन साल का मांगती है, कोई दो साल का, कोई एक साल का, depending on bank to bank. जब आपका ITR होगा, आपका प्रूफ होगा कि भाई मेरी इनकम है, ये देखिए, तो बैंक आपको इजीली लोन दे देगी। तो ये काफ़ी सारे फ़ायदे दोस्तों when you file your income tax return and that too on time. तो दोस्तों अब बात हो गई कि फ़ायदे नुकसान income tax return के क्या है, मगर आप इसे फाइल कैसे करना है इस पर एक डिटेल वीडियो बनाने वाला हूँ। अगर आपने कमेंट में मुझे बताया कि सर एक वीडियो बना दो step by step guide how to file a return, उस पर भी मैं वीडियो बना लूँगा। फिलहाल के लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी एक सीए की, विच मीन चार्टर्ड अकाउंटेंट, जो ये काम करते हैं उनका प्रोफेशन ही है income tax return को फाइल करना। Anywhere between one thousand to five thousand के बीच में इनकी फ़ी होती है, डिपेंडिंग अपॉन your income. ये आप कितने डॉक्यूमेंट उनको दे रहे हैं और उन्हें कितना काम करना पड़ रहा है वो आपका रिटर्न फाइल करके आपको दे देंगे, तो आपको कोई टेंशन ही नहीं है। तो जल्दी से जल्दी एक अच्छा सीए ढूंढो, उससे बात करो और अपने जितने भी बिल्स है ये है सारे उनको दे के start the process, because financial year अभी एंड होने वाला है और बहुत जल्द आपको अपने रिटर्न फाइल करने होंगे।
अब आते हैं इस वीडियो के सबसे इंपॉर्टेंट हिस्से पे जो आपको स्किप नहीं करना चाहिए। This is very important. कई बार लोगों ने मुझसे कमेंट में पूछा है, सर मैंने अपने क्रेडिट कार्ड पे 10 लाख का खर्च किया है, किसी ने 15 का किया, किसी ने 20 लाख का खर्च किया, क्या मुझे income tax से नोटिस आएगा? दो चीज़ें, अगर आपने अपने income tax return file करने के दरमियान अपने अपने सीए को ये सारी इन्फॉर्मेशन नहीं दी कि मेरे 4 क्रेडिट कार्ड है, मैंने इस पर ये खर्च किया, ये कार्ड पे ये खर्च किया, ये पर्सनल है मेरे, ये मेरा बिजनेस का खर्च है, ये सारा बाइफर्केशन नहीं दिया, और आपके सीए ने अगर वो रिकॉर्ड नहीं किया आपके ITR filing में, तो आपको डेफिनेटली गवर्नमेंट से income tax का नोटिस आ सकता है, स्क्रूटनी आ सकती है। मैं क्या करता हूँ, मान लो फॉर एग्जांपल मेरे 4 क्रेडिट कार्ड है, मैं सारे स्टेटमेंट निकालता हूँ एक साल के, और हर एक स्टेटमेंट में मैं आगे एक नरेशन लिखता हूँ, ये पर्सनल है, ये बिजनेस है, ऐसे दो तीन दो अलग नरेशन होते हैं। तो मेरा सीए क्या करता है, पर्सनल एक्सपेंसेस को अलग कर देता है और बिजनेस को अलग कर देता है, जिससे मुझे फ़ायदा भी होता है, मैं एक्सपेंस में उसे दिखा के उसका फ़ायदा ले सकता हूँ। मगर मैं अपने हर एक ट्रांजैक्शन को गवर्नमेंट में या अपने सीए के द्वारा जो फाइल करता हूँ रिटर्न, मैं हर एक ट्रांजैक्शन को क्लियरली गवर्नमेंट को बता रहा हूँ कि भाई मैंने अपने क्रेडिट कार्ड पे 4 क्रेडिट कार्ड पे इतने मेरे जो है खर्च किए, ये रहा इसका प्रूफ और ये रहा मेरा स्टेटमेंट, तो मुझे कोई टेंशन ही नहीं, इससे कोई प्रॉब्लम आता ही नहीं है। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट एग्जांपल दे रहा हूँ, ये वेरी वेल कैलकुलेटेड नहीं है, एक मोटा मोटा एग्जांपल मैं आपको दे रहा हूँ। मान लो एक साल में आपने 12 लाख की कमाई की और आपने कुछ सर्विसेज दी अपने क्लाइंट को जिसका आपको TDS पचास हज़ार रुपये एज अ रिफंड आना चाहिए, मगर ऑब्वियसली 12 लाख की इनकम हो गई तो डेफिनेटली आप पे टैक्स लाइबिलिटी आने वाली है। मान लो 1,20,000 की टैक्स लाइबिलिटी आप पे आ गई, गवर्नमेंट क्या करेगी, आपका जो 50,000 का TDS आपको रिफंड नहीं देने के बजाय उसे उसमें से माइनस कर देगी, यानी 1,20,000 में से आपका 50,000 रुपीज़ अमाउंट चला जाएगा and you will be liable to pay only 70,000 rupees of tax. तो ये रहा एक सिंपल कैलकुलेशन। जल्दी से आपको कुछ सेक्शन बता देता हूँ दोस्तों जहाँ पे आपको income tax के बेनिफिट मिल सकते हैं। You can get some exemption from paying your tax, जैसे कि सेक्शन टेन टेन डी है, सेक्शन एटी सी है, सेक्शन एटी डी है। इसका मतलब सिंपल है कि जो सैलरीड लोग हैं वो क्या करते हैं, मोस्ट ऑफ द टाइम वो एक प्रॉपर्टी यानी एक घर खरीद लेते हैं जिसका वो लोन भरते, ई एम आई भरते, जिसपे उनको कोई भी टैक्स नहीं पड़ता। That comes under eighty C. Maximum tax exemption in a financial year you can avail is up to 1.5 lakhs. और दोस्तों जब आप अपने इन लाइफ इंश्योरेंस का पेमेंट करते हो तो अंडर सेक्शन टेन टेन डी आपको उस पर भी अच्छा खासा टैक्स एग्जेम्पशन मिल जाता है, आप गूगल करके देख सकते हो। तो दोस्तों ये वीडियो में आपको मैंने सारा इन्फॉर्मेशन दे दिया, बेसिक ऑफ income tax, आपको फाइल करने के फ़ायदे नुकसान सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी। Be a responsible citizen of India, please आप अपने रिटर्न को फाइल करो, चाहे वो निल हो या टैक्स भरने की बारी है, प्लीज़ इसे चुका मत, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो दोस्तों उम्मीद है ये वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने मिला। Comment and let me know ये आपको वीडियो कैसा लगा और क्या आप अपना रिटर्न इस वीडियो को देख के आप फाइल करोगे या नहीं करोगे। हम जल्द मिलेंगे जी हाँ एक दूसरे वीडियो में।